नमस्कार दोस्तों आप सबी का मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तों गर्मियों में पसीना आना आम समस्या होती है मगर कई लोगों को पैरों तक पसीना आता है वहां शरीर और कपड़े से पसीने की पदबू गायब करने के लिए तो लोग परफ्यूम या डियोडरंट यूज करते हैं मगर पैरो वजूतों से आने वाला स्मिल दूर करने के लिए वे परिशान ही रहते हैं इसके कारण पब्लिक प्लेस में शर्मिंद की मिसूस होने के साथ बैक्टीरिल इन्फेक्शन जैसी बिमारियों का खत्रा भी बना रहता है ऐसे में इस समस्या से बशने के लिए आज हम आपको कुछ देशी वा कारगार उपाए बता रहे हैं तो दोस्तों चलिए जानते हैं सबसे पहले जानते हैं पैरो वजूतों से समेल आने के कारण पैरो की सही से सफाई ना होना गंदी सौक्स पहनना गीले पैरो पर सौक्स और जूते पहनना कई दिनों तक जूते ना धोना लगातार कई गंटों तक जूते पहने रखना दोस्तो अब जानते हैं जूते वा पैरों से पसीने की बद्बू बगाने के कुछ देसी उपड़ि pale टी बैग में मुझोद टैनिस नामक परदात बैक्टीरिया को खतम करने में मदद करता है ऐसे में आप जूतों से पसीनों की बदबू बगाने के लिए टी बैक का इस्तिमाल कर सकती हैं इसके लिए गरम पानी में एक से दो टी बैक्स डालें उसके बाद इन बैक्स को ठंडा करके कुछ तेर जूतों में रखते इससे जूतों में स्मेल आना बंद हो जाएगी आप चाहे तो पैरों से पसीने की बद्बूर करने के लिए ग्रीन टी से इन्हें दो सकती है सफेद सिर्का सफेद सिर्का तो हर किचिन में असानी से मिल जाता है यह पैरो वा जूतों में पसीने की आने वाली बदबू भगाने में फाइदेमन माना जाता है इसके लिए सिर्के को स्प्रे बॉटल में डाल कर जूतों पर छिड़के इसके इलावा जूतों को धोते समय पानी में सफेज सिर्का मिला ले इससे जूतों से आने वाली स्मेल दोर हो जाएगी आप पैरों से आने वाली बदवू गायब करने के लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा सिर्का मिलाएं अब इस पानी में 5-10 मिनट तक अमने पैर डबो लें बाद में ताजे पानी से अपना पैर धो लें बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा एंटी बक्तिरियल गुनों से भरपूर होता है आप जूतों से पसीने की बदवू बगाने के लिए इसे यूज कर सकते हैं इसके लिए स्प्रे बॉटल में पानी भर कर उसमें 1-2 चमच बेकिंग सोडा मिलाएं त्यार मिक्षन को जूतों पर छिड़ कर रात भर रहने दे अगली सुबा जूतों को कपड़े से साफ करके पहन ले इससे जूतों से आने वाली बदवू दूर होने के साथ इसमें मुझूद किटानू भी खतम हो जाएंगे चावल का पानी पैरो वजूतों से पसीने की बदवू दूर करने के लिए चावल का पानी कारगार माना गया है इसके लिए एक पाउल में थोड़ी से चावल भी होएं त्यार पानी को स्प्रे वाली बोटल में च्छान कर डालें फिर पैरो वा जूतों पर उस पानी को स्प्रे करें थोड़ी देर में आपको पसीने की बदबू से छुटकारा मिल जाएगा खटे फलो के छिलके आप जूतों से आने वाली पसीने की बदबू दूर करने के लिए खटे फलो के छिलके का इस्तिमाल कर सकती है इसमें मुझो सीट्रिक आसेट पसीने की बदबूर दूर करने में मदद करता है इसके लिए संत्रे नीमबू ऐसे फलो के छिलके थोड़ी देर के लिए जूतों में रख दें कुछ दिन लगातार ऐसा करने से आपके जूतों में से एक तम ही स्मेल दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये थी हमारे आज की खास वीडियो मैं उमीद करती हूँ आपको ये जानकारी फायदेमन लगी होगी अगर आपको ये जानकारी फायदेमन लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करके ज्यादा लोगों तक इस जानकारी के बारे में जूर बताएं और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ तिल देन ठीक केर एंड थैंक्स पर वाचिए